दोस्तों, Kuch Kisse Kuch Kahaniyan कार्यक्रम में आपका स्वागत है। लाई हूँ मैं आपके लिए प्रेमचंद जी की एक और लोकप्रिय कहानी, BADE GHAR KI BETI। दोस्तों, अब सवाल यह है कि हम इस कहानी को क्यों पढ़ें या इस कहानी से हम क्या सीख सकेंगे। इतना तो हम जानते ही हैं कि प्रेमचंद के साहित्यिक सरोकार आम जन से जुड़े थे। साहित्य को बौद्धिक गलियारों से निकालकर आम जन तक ले आने का कार्य उन्होंने ही किया था। इसलिए साहित्य के विषय उन्होंने साधारण जनता के जीवन से उठाए। समाज, घर परिवार को सही मार्ग दिखाने का कार्य साहित्य बखूबी कर सकता है, यह समझाने के लिए उन्होंने अपनी कहानियों में साधारण से साधारण विषय को भी स्थान दिया। जैसे प्रस्तुत कहानी में प्रेमचंद यह सहजता से दर्शाते हैं कि यदि बेटी में सही गलत की समझ, संवेदना, करुणा, सहनशीलता हो तो उसका परिवार, उसकी गृहस्थी कभी नहीं बिखरेगी। दोस्तों, अब इतने बड़े लेखक को इस साधारण से मुद्दे पर कहानी लिखने की क्या ज़रूरत थी? पर प्रेमचंद का विश्वास था कि एक सशक्त और एकता के सूत्र में बंधा परिवार ही मजबूत राष्ट्र का निर्माण करने में सहायक होगा। प्रेमचंद का ज़माना ब्रिटिश भारत का ज़माना था। ढेरों समस्याएँ थीं, इसलिए राजनीतिक मुद्दे हों या धार्मिक, इन सबके साथ वो पारिवारिक मुद्दों को लेना नहीं भूले। यही कारण है कि पारिवारिक पृष्ठभूमि की उनकी कहानियाँ दशकों बाद भी हमें एकदम नई लगती हैं। आपसी नोक-झोंक को लड़ाई झगड़े में बदलने से रोककर परिवार को बचा लेने की लालसा इस कहानी का मूल उद्देश्य है। तो आइए सुने BADE GHAR KI BETI। बेनी माधव सिंह गौरीपुर गांव के जमींदार थे। उनके पितामह किसी समय बड़े धन धान्य संपन्न थे। गांव का पक्का तालाब और मंदिर, जिनकी अब मरम्मत भी मुश्किल थी, उन्हीं के कीर्ति स्तंभ थे। कहते हैं इस दरवाजे पर हाथी झूमता था। ठाकुर साहब के दो बेटे थे। बड़े का नाम श्रीकंठ सिंह था। उसने बहुत दिनों के परिश्रम के बाद बीए की डिग्री प्राप्त की थी और अब एक दफ्तर में काम करता था। छोटा लड़का लाल बिहारी सिंह दोहरे बदन का था, सजीला जवान। भैंस का दो सेर ताज़ा दूध वह सवेरे पी जाता था। श्रीकंठ सिंह की दशा बिल्कुल विपरीत थी। वैद्यक ग्रंथों पर उनका विशेष प्रेम था। आयुर्वेदिक औषधियों पर उनका अधिक विश्वास था। शाम सवेरे से उनके कमरे से प्रायः खरल की सुरीली कर्ण मधुर ध्वनि सुनाई दिया करती। लाहौर और कलकत्ते के वैद्यों से बड़ी लिखा पढ़ी रहती थी।
श्रीकंठ इस अंग्रेजी डिग्री के अधिपति होने पर भी अंग्रेजी सामाजिक प्रथाओं के विशेष प्रेमी नहीं थे, बल्कि वह बहुधा बड़े जोर से उसकी निंदा और तिरस्कार किया करते। इससे गांव में उनका बड़ा सम्मान था। दशहरे के दिनों में वह बड़े उत्साह से रामलीला में सम्मिलित होते और स्वयं किसी न किसी पात्र का पार्ट ले लेते थे। गौरीपुर में रामलीला के वही जन्मदाता थे। प्राचीन हिंदू सभ्यता का गुणगान उनकी धार्मिकता का प्रधान अंग था। सम्मिलित कुटुंब के तो वह एकमात्र उपासक थे। आजकल स्त्रियों को कुटुंब में मिलजुल कर रहने की जो अरुचि होती है, उसे वह जाति और देश दोनों के लिए हानिकारक समझते थे। यही कारण था कि गांव की ललनाएं उनकी निंदक थीं। कोई कोई तो उन्हें अपना शत्रु समझने में भी संकोच न करती थी। स्वयं उनकी पत्नी को ही इस विषय में उनसे विरोध था। यह इसलिए नहीं कि उसे अपने ससुराल से घृणा थी, बल्कि उसका विचार था कि यदि बहुत कुछ सहने और काम करने पर भी परिवार के साथ निर्वाह न हो तो आए दिन की कलह से जीवन को नष्ट करने की अपेक्षा यही उत्तम है कि अपनी खिचड़ी अलग पकाई जाए। उनकी पत्नी आनंदी एक बड़े उच्च कुल की लड़की थी। उसके बाप एक छोटी सी रियासत के तालुकेदार थे। नाम था भूप सिंह। बड़े उदारचित्त और प्रतिभाशाली पुरुष, पर दुर्भाग्य से एक भी लड़का न था। सात लड़कियां हुईं और दैवयोग से सब की सब जीवित रहीं। पहली उमंग में उन्होंने तीन ब्याह दिल खोल कर किए, पर पंद्रह बीस हजार रुपयों का कर्ज सिर पर हो गया तो आंख खुली और अब हाथ समेट लिया। आनंदी चौथी लड़की थी। ठाकुर भूप सिंह उसे बहुत प्यार करते थे। ठाकुर साहब बड़े धर्म संकट में थे कि इसका विवाह कहाँ करें। न तो यही चाहते थे कि ऋण का बोझ बढ़े और न यही स्वीकार था कि वह अपने को भाग्यहीन समझे। एक दिन श्रीकंठ उनके पास किसी चंदे का रुपया मांगने आए। शायद नागरी प्रचार का चंदा था। भूप सिंह उनके स्वभाव पर रीझ गए और धूमधाम से श्रीकंठ सिंह का आनंदी के साथ ब्याह हो गया। आनंदी अपने नए घर में आई तो यहाँ का रंग ढंग कुछ और ही देखा। जिस टीम टाम की उसे बचपन से आदत पड़ी हुई थी, वह यहाँ नाम मात्र को भी नहीं थी। हाथी घोड़ों का तो कहना ही क्या, घर में कोई सजी हुई सुंदर टोकरी तक न थी। मकान में खिड़कियां नहीं, पर्दे नहीं, दीवार पे ना ही कोई तस्वीर। यह एक सीधा साधा देहाती गृहस्थ का मकान था। किंतु आनंदी ने थोड़े ही दिनों में अपने को इस नई अवस्था के ऐसा अनुकूल बना लिया, मानो उसने विलास के समान कभी देखे ही नहीं थे।
एक दिन दोपहर के समय लाल बिहारी सिंह दो चिड़िया लिए हुए आया और भाभी से बोला, जल्दी से पका दो, मुझे भूख लगी है। आनंदी भोजन बनाकर उसकी राह देख रही थी। अब वह नया व्यंजन बनाने बैठी। हांडी में देखा तो घी पाव भर से अधिक न था। BADE GHAR KI BETI किफ़ायत क्या जाने, उसने सब घी मांस में डाल दिया। लाल बिहारी खाने बैठा तो दाल में घी ही नहीं था। बोला, दाल में घी क्यों नहीं? आनंदी ने कहा, घी सब मांस में पड़ गया। लाल बिहारी जोर से बोला, अभी परसों घी आया है, इतना जल्दी उठ गया? आनंदी ने उत्तर दिया, आज तो कुल पाव भर रहा होगा, वह सब मैंने मांस में डाल दिया। जिस तरह सूखी लकड़ी जल्दी जल उठती है, उसी तरह से भूख से बावला मनुष्य जरा सी बात पर तुनक जाता है। लाल बिहारी को भाभी की यह ढिठाई बहुत बुरी मालूम हुई। तुनक कर बोला, मैके में तो चाहे घी की नदी न बहती हो। स्त्रियाँ गालियाँ सह लेती हैं, मार भी सह लेती हैं, पर मायके की निंदा उनसे नहीं सही जाती। आनंदी मुँह फेर कर बोली, हाथी मरा भी तो नौ लाख का, वहाँ इतना घी नित्य नाई कहार खा जाते हैं। लाल बिहारी जल गया, थाली उठाकर पलट दी और बोला, जी चाहता है जीभ पकड़कर खींच लो। आनंदी को क्रोध आ गया, मुँह लाल हो गया। बोली, वह होते तो आज इसका मजा चखाते। अब अपढ़ उजड्ड ठाकुर से ना रहा गया। उसकी स्त्री एक साधारण परिवार की बेटी थी। जब जी चाहता उस पर हाथ साफ कर लिया करता। खड़ाऊं उठाकर आनंदी की ओर जोर से फेंका और बोला, जिसकी गुमान पर भूली हुई हो उसे भी देखूँगा और तुम्हें भी। आनंदी ने हाथ से खड़ाऊं रोकी, सिर बच गया पर उंगली में बड़ी चोट आई। क्रोध के मारे हवा से हिलते पत्ते की भांति कांपती हुई अपने कमरे में आकर खड़ी हो गई। स्त्री का बल और साहस, मान, मर्यादा पति तक ही है। उसे अपने पति के बल से, पुरुषत्व से घमंड होता है। आनंदी खून का घूंट पीकर रह गई। श्रीकंठ सिंह शनिवार को घर आया करते। बृहस्पति को यह घटना हुई थी। दो दिन तक आनंदी कोप भवन में रही, न कुछ खाया न पिया, उनकी बाट देखती रही। अंत में शनिवार को वह नियमानुकूल संध्या समय घर आए और बाहर बैठकर कुछ इधर उधर की बातें, कुछ देश काल संबंधी समाचार और कुछ नए मुकदमों आदि की चर्चा करने लगे। यह वार्तालाप दस बजे रात तक होता रहा। गाँव के पुरुषों को इन बातों में ऐसा आनंद मिलता कि खाने पीने की सुधि न रहती थी। श्रीकंठ को पिंड छुड़ाना मुश्किल हो जाता।
ये दो तीन घंटे आनंदी ने बड़े कष्ट से काटे। किसी तरह भोजन का समय आया। पंचायत उठी, एकांत हुआ तो लाल बिहारी ने कहा, भैया, आप जरा भाभी को समझा दीजिएगा कि मुँह संभाल कर बातचीत क्या करें, नहीं तो एक दिन अनर्थ हो जाएगा। बेनी माधव सिंह ने बेटे की ओर से कहा, हाँ, बहू बेटियों का यह स्वभाव अच्छा नहीं कि घर के मर्दों के मुँह लगे। लाल बिहारी ने फिर कहा, वह बड़े घर की बेटी है तो हम भी कोई छोटे घर के नहीं हैं। श्रीकंठ चिंतित स्वर से पूछे, आखिर बात क्या हुई? लाल बिहारी ने कहा, कुछ भी नहीं, अपने आप ही उलझ पड़ी, मायके के सामने हम लोगों को कुछ समझती ही नहीं। श्रीकंठ खा पीकर आनंदी के पास गए। वह तो भरी बैठी थी, यह हजरत भी कुछ तीखे थे। आनंदी ने पूछा, प्रसन्न है? श्रीकंठ बोले, बहुत प्रसन्न है, पर तुमने आजकल घर में यह क्या उपद्रव मचा रखा है? आनंदी की त्योरियों पर बल पड़ गए। झुंझलाहट के मारे बदन में एक ज्वाला सी दहक उठी। बोली, जिसने तुमसे यह आग लगाई है उसे पाऊँ तो मुँह झुलस दूँ। श्रीकंठ बोले, अरे इतनी गर्म क्यों होती हो, बात तो कहो। आनंदी, क्या कहूँ, यह मेरे भाग्य का फेर है, नहीं तो गंवार छोकरा जिसको चपरासीगिरी करने का भी शहूर नहीं, वह मुझे खड़ा उसे मारकर यो ना अकड़ता। श्रीकंठ ने कहा, सब हाल साफ साफ कहो तो मालूम हो, मुझे तो कुछ पता ही नहीं। फिर आनंदी ने कहा, परसों तुम्हारे लाडले भाई ने मुझसे मांस पकाने को कहा। घी हांडी में पाँव भर से अधिक न था, वह सब मैंने मांस में डाल दिया। जब खाने बैठा तो कहने लगा, दाल में घी क्यों नहीं है? बस इसी पर मेरे मायके को बुरा भला कहने लगा। मुझसे ना रहा गया। मैंने कहा, वहाँ इतना घी तो नाई का हार खा जाते हैं। बस इतनी सी बात पर उसने मुझ पर खड़ाऊं फेंक मारी। यदि हाथ से न रोकूं तो सिर फट जाए। उसी से पूछो, मैंने जो कुछ कहा है वह सच है या झूठ? श्रीकंठ की आँखें लाल हो गईं। बोले, यहाँ तक हो गया इस छोकरे का यह साहस? आनंदी स्त्रियों के स्वभावानुसार रोने लगी, क्योंकि आँसू उनकी पलकों पर रहते हैं। श्रीकंठ बड़े धैर्यवान और शांत पुरुष थे। उन्हें कदाचित ही कभी क्रोध आता था और स्त्रियों के आँसू पुरुषों की क्रोधाग्नि भड़काने में तेल का काम देते हैं। रात भर करवटें बदलते रहे। प्रातःकाल अपने बाप के पास जाकर बोले, दादा, अब इस घर में मेरा निवाह नहीं होगा। इस तरह की विद्रोहपूर्ण बातें कहने पर श्रीकंठ ने कितनी ही बार अपने कई मित्रों को आड़ो हाथ लिया था, पर दुर्भाग्य आज उन्हें स्वयं वे ही बातें अपने मुँह से कहने पड़ी। दूसरों को उपदेश देना सहज होता है ना।
बेनी माधव सिंह घबरा उठे, बोले, क्यों? श्रीकंठ ने कहा, इसलिए कि मुझे भी अपनी मान प्रतिष्ठा का कुछ विचार है। आपके घर में अब अन्याय और हठ हो रहा है। जिनको बड़ों का आदर सम्मान करना चाहिए, वे तो उनके सिर चढ़ते हैं। मैं दूसरे का नौकर ठहरा, घर पर रहता नहीं, और यहाँ मेरे पीछे स्त्री पर खड़ाऊं और जूतों की बौछारें होती हैं। कड़ी बात तक चिंता नहीं, कोई एक की दो कह ले, यहाँ तक मैं सह सकता हूँ, पर यह नहीं हो सकता कि मेरे ऊपर लात घूस पड़े और मैं दम भी न मारूं। बेनी माधव सिंह कुछ जवाब न दे सके। श्रीकंठ सदैव उनका आदर करते थे। उनके ऐसे तेवर देखकर बूढ़ा ठाकुर अवाक रह गया। केवल इतना ही बोला, बेटा, तुम बुद्धिमान होकर ऐसी बातें करते हो। अरे, स्त्रियाँ तो इस तरह घर का नाश कर देती हैं, उनको बहुत सिर चढ़ाना अच्छा नहीं। श्रीकंठ ने कहा, इतना मैं जानता हूँ और आपके आशीर्वाद से मूर्ख नहीं हूँ। आप स्वयं जानते हैं कि मेरे समझाने बुझाने से इस गाँव में कितनों के घर संभल गए, पर जिस स्त्री की मान प्रतिष्ठा का उत्तरदायी मैं हूँ, उसके प्रति ऐसा घोर अन्याय मुझे असहनीय है। आप सच मानिए, मेरे लिए यही कुछ कम नहीं है कि मैं लाल बिहारी को कुछ दंड नहीं देता। अब बेनी माधव सिंह भी गरमाए, ऐसी बातें और न सुन सके। बोले, लाल बिहारी तुम्हारा भाई है, उससे जब कभी भूल चूक हो उसके कान पकड़ो, लेकिन इस तरह। श्रीकंठ ने बीच में कहा, लाल बिहारी को मैं अब अपना भाई नहीं समझता। दोनों कुछ देर चुप रहे। ठाकुर साहब लड़के का क्रोध शांत करना चाहते थे, लेकिन यह नहीं स्वीकार करना चाहते थे कि उनके छोटे बेटे ने कोई गलत काम किया है। इसी बीच गाँव के और कई सज्जन हुक्के चिलम के बहाने आ बैठे। कई स्त्रियों ने जब यह सुना कि श्रीकंठ पत्नी के पीछे पिता से लड़ रहे हैं तो उन्हें बड़ा हर्ष हुआ। दोनों पक्षों की मधुर वाणियाँ सुनने के लिए उनकी आत्माएँ तिल मिलाने लगीं। गाँव में कुछ ऐसे कुटिल मनुष्य भी थे जो इस परिवार की नीतिपूर्ण गति पर मन ही मन जलते थे। वे कहा करते, श्रीकंठ अपने बाप से दबता है, इसलिए वह दब्बू है। उसने कॉलेज में पढ़ा है, इसलिए किताबों का कीड़ा है, और बेनी माधव सिंह उसकी सलाह के बिना कोई काम नहीं करते। यह उनकी मूर्खता है। इन समस्त महानुभावों की शुभकामनाएँ आज पूरी होती दिखाई दी। कोई हुक्का पीने के बहाने, कोई लगान की रसीद दिखाने आकर बैठ गया। बेनी माधव सिंह पुराने आदमी थे, इन भावों को ताड़ गए। उन्होंने निश्चय किया कि चाहे कुछ ही क्यों ना हो, इन द्रोहियों को ताली बजाने का अवसर नहीं दूँगा।
तुरंत कोमल शब्दों में बोले, बेटा, मैं तुमसे बाहर नहीं हूँ। तुम्हारा जो जी चाहे करो। अब तो लड़के से अपराध हो गया। इलाहाबाद का अनुभव रहित झल्लाया हुआ ग्रेजुएट इस बात को समझ न सका। उसे डिबेटिंग क्लब में अपनी बात पर लड़ने की आदत थी। इन हथकंडों की उसे क्या खबर? बाप ने जिस मतलब से बात पलटी थी, वह उसकी समझ में नहीं आया। बोला, लाल बिहारी के साथ मैं अब इस घर में नहीं रह सकता। बेनी माधव बोले, बेटा, बुद्धिमान लोग मूर्खों की बात पर ध्यान नहीं देते। वह बेसमझ लड़का है, उससे जो कुछ भूल हुई, उसे तुम बड़े होकर क्षमा करो। श्रीकंठ ने कहा, उसकी इस दुष्टता को मैं कदापि नहीं सह सकता। या तो वही घर में रहेगा या मैं। आपको यदि वह अधिक प्यारा है तो मुझे विदा कीजिए। मैं अपना भार संभाल लूँगा। यदि मुझे रखना चाहते हैं तो उससे कहिए, जहाँ चाहे चला जाए। बस, यह मेरा अंतिम निश्चय है। लाल बिहारी सिंह दरवाजे की चौखट पर चुपचाप खड़ा बड़े भाई की बातें सुन रहा था। वह उनका बहुत आदर करता था। उसे कभी इतना साहस न हुआ कि श्रीकंठ के सामने चारपाई पर बैठ जाए, हुक्का पी ले या पान खा ले। इतना मान वह अपने बाप का भी नहीं करता था। श्रीकंठ का भी उस पर हार्दिक स्नेह था। अपने होश में उन्होंने कभी उसे घुड़का तक नहीं था। जब वह इलाहाबाद से आता तो उसके लिए कुछ न कुछ वस्तु अवश्य लाता। ऐसे भाई के मुँह से आज ऐसी हृदय विदारक बात सुनकर लाल बिहारी को बड़ी ग्लानि हुई। वह फूट फूट कर रोने लगा। इसमें संदेह नहीं कि वह अपने किए पर पछता रहा था। भाई के आने से एक दिन पहले उसकी छाती धड़कती थी कि देखूँ भैया क्या कहते हैं। मैं उनके सम्मुख कैसे जाऊँगा? उनसे कैसे बोलूँगा? मेरी आँखें उनके सामने कैसे उठेंगी? उसने समझा था कि भैया मुझे बुलाकर समझा देंगे। इस आशा के विपरीत आज उसने उन्हें निर्दयता की मूर्ति बने हुए पाया। वह मूर्ख था, परंतु उसका मन कहता था कि भैया मेरे साथ अन्याय कर रहे हैं। यदि श्रीकंठ उसे अकेले में बुलाकर दो चार बातें कह देते, दो चार तमाचे भी लगा देते तो कदाचित उसे इतना दुख न होता। पर भाई का यह कहना कि अब मैं इसकी सूरत नहीं देखना चाहता, लाल बिहारी से सहा नहीं गया। तब आनंदी के द्वार पर आकर बोला, भाभी, भैया ने निश्चय किया है कि वह मेरे साथ इस घर में नहीं रहेंगे। अब वह मेरा मुख नहीं देखना चाहते, इसलिए अब मैं जाता हूँ। उन्हें फिर मुँह न दिखाऊँगा। मुझसे जो कुछ अपराध हुआ, क्षमा करना। यह कहते कहते लाल बिहारी का गला भर आया।
जिस समय लाल बिहारी सिंह सिर झुकाए आनंदी के द्वार पर खड़ा था, उसी समय श्रीकंठ सिंह भी आँखें लाल किए हुए बाहर से आए। भाई को खड़ा देखा तो कतराकर निकल गए, मानो उसकी परछाई से दूर भागते हों। आनंदी ने लाल बिहारी की शिकायत तो की थी, लेकिन अब मन में पछता रही थी। वह स्वभाव से दयावती थी। उसे इसका तनिक भी ध्यान न था कि बात इतनी बढ़ जाएगी। वह मन में अपने पति पर झुंझला रही थी कि यह इतने गर्म क्यों होते हैं। उस पर यह भय भी लगा हुआ था कि कहीं मुझे इलाहाबाद चलने को कहें तो कैसे क्या करूँगी, यह घर छोड़कर मैं कैसे जाऊँगी। इस बीच में जब उसने लाल बिहारी को दरवाजे पर खड़े यह कहते सुना कि अब मैं जाता हूँ, मुझसे जो कुछ अपराध हुआ क्षमा करना, तो उसका रहा सहा क्रोध भी पानी हो गया। वह रोने लगी। मन का मैल धोने के लिए नयन जल से उपयुक्त और कोई वस्तु नहीं। श्रीकंठ को देखकर आनंदी ने कहा, लाला बाहर खड़े बहुत रो रहे हैं। श्रीकंठ ने कहा, तो मैं क्या करूँ? आनंदी ने कहा, भीतर बुला लो, मेरी जीभ में आग लगे, मैंने कहाँ से यह झगड़ा उठाया। श्रीकंठ ने कहा, मैं नहीं बुलाऊँगा। और श्रीकंठ नहीं उठे। इतने में लाल बिहारी ने कहा, भाभी, भैया से मेरा प्रणाम कह दो, वह मेरा मुंह नहीं देखना चाहते, इसलिए मैं भी अपना मुंह उन्हें नहीं दिखाऊंगा। लाल बिहारी इतना कहकर लौट पड़ा और शीघ्रता से दरवाजे की ओर बढ़ा। अंत में आनंदी कमरे से निकली और उसका हाथ पकड़ लिया। लाल बिहारी ने पीछे फिरकर देखा और आंखों में आंसू भरे बोला, मुझे जाने दो भाभी। आनंदी ने कहा, कहाँ जाते हो? मैं ना जाने दूंगी। लाल बिहारी ने कहा, मैं तुम लोगों के साथ रहने लायक नहीं हूँ। आनंदी ने कहा, तुम्हें मेरी सौगंध, अब एक पग भी आगे न बढ़ाना। मैं ईश्वर को साक्षी देकर कहती हूँ कि तुम्हारी ओर से मेरे मन में तनिक भी मैल नहीं है। अब श्रीकंठ का हृदय पिघला। उन्होंने बाहर आकर लाल बिहारी को गले लगा लिया। दोनों भाई खूब फूट फूट कर रोए। लाल बिहारी ने सिसकते हुए कहा, भैया, अब कभी मत कहना कि तुम्हारा मुंह न देखूंगा। इसके सिवा आप जो भी दंड देंगे मैं सहर्ष स्वीकार करूंगा। श्रीकंठ ने कांपते हुए स्वर से कहा, लल्लू, इन बातों को बिल्कुल भूल जाओ। ईश्वर चाहेगा तो फिर ऐसा अवसर नहीं आएगा। बेनी माधव सिंह बाहर से आ रहे थे। दोनों भाइयों को गले मिलते देखकर आनंद से पुलकित हो गए और बोल उठे, बड़े घर की बेटियां ऐसी ही होती हैं, बिगड़ते हुए काम को बना लेती हैं। गांव में जिसने यह वृत्तांत सुना उसी ने इन शब्दों में आनंदी की उदारता को सराहा कि बड़े घर की बेटियां ऐसी ही होती हैं।
दोस्तों, कहानी यहीं पर समाप्त हो जाती है। पर हम जानते हैं, महिलाओं के प्रति हमारे समाज की सोच आज भी ज़्यादा नहीं बदली है। अगर हमारे समाज में बिन घरनी घर भूतन का डेरा माना जाता है तो घर को तोड़ने में भी उन्हीं को जिम्मेदार ठहराया जाता है। परंतु आज से 80-90 साल पहले प्रेमचंद अपनी कहानियों में तमाम परंपरागत दृष्टि को प्रस्तुत करते हुए भी दिखाते हैं कि यदि परिवार स्त्री का सम्मान करे, परिवार के सदस्यों में भेदभाव ना हो तो कोई परिवार टूट नहीं सकता। प्रस्तुत कहानी में स्त्री के बराबर भी पुरुष को दोषी ठहराया गया है। बाद में दोनों का समझदारी भरा निर्णय पाठकों को एक सुखद एहसास से भर देता है। कबीर ने भी कहा है, ऊँचे कुल का जन्म या जे करनी ऊंच ना होए। यानी ऊँचे कुल में जन्म लेने से व्यक्ति बड़ा नहीं होता, वह बड़ा होता है अपने व्यवहार, अपने आचरण से। और इस कहानी की नायिका आनंदी इसे सिद्ध भी करती है। तो दोस्तों, वो प्रत्येक परिवार जो हर परिस्थिति में एकता के सूत्र में बंधे नजर आते हैं ना, तो ये मानना होगा कि वास्तव में उस परिवार की स्त्रियाँ बड़े घर की बेटियाँ हैं। आशा करती हूँ कि आपको यह कहानी पसंद आई होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।